एक ऐसे वेक्ति जो अपने दिल को अपने बैग में रखर घूमता है एक ऐसा सहर जहां का बेडरूम एक कंट्री में तो किचिन दूसरी कंट्री में होते हैं और साथ ही जानेंगे दुनिया के सबसे हैंडसम गोड़े के बारे में आखे और भी इंट्रस्टिंग फैक्ट्स ने तो जानने के लिए बने रही वीडियो के अंग तक चलिए सुरू करते हैं वीडियो को नमबर वन राइनो के एक ऐसी प्रजाती है जिसके सुरक्षा के लिए हमेसा दो गार्ड तैनात रहते हैं पाई जाने वेले वाइट राइनो पुरी दुनिया में सिर्फ दो ही बचे हैं और अगर ये खत्म हो जाते हैं तो धर्ती से इनकी पुरी प्रजातिया ही विलुप्त हो जाएंगी दुनिया का सबसे हैंडसम घोड़ा माना जाता है नॉर्थ हॉलेंड के इस घोड़े की ब्रेट काफी रेर है इसके 6 फिट लंबी घुंगराले बाल और इसके सरीर और इसके गरदन की बनावट काफी आकरशक लगती है 3. तीन लाग साल पहले धरती पर मनुश्य के कुल 9 प्रजातियां मौझूद थी पर समय के साथ सभी विलुप्त हो गए और आज मनुश्य के जो प्रजातियां है उसो होमो सेपियन्स कहते है 4. अगर आपसे कोई कहे कि दो देसों की सीमाएं उसके घर के बीच से वकर गुजरती है तो सायद अब यकिन नहीं कर पाएंगे और यह सच है तरशल बार्लिस है नीदरलेंड और बेल्जियम की सीमाओं के बीच बसा है इसलिए यहाँ ऐसे कई घर हैं जिनके बीच से दो देसों की सीमाएं गुजरती है और यहाँ के घर, रेस्टोरेंट, कैफे, आधी का आधा ही से नीदरलेंड में तो आधा बेल्ज कि वह अपने वजन से दुगिने वजन की सिकार को अपने पंजे में जखकर कर उड़ सकता है यहां तक कि वह बड़े ही आसानी से बंदर जैसे जानवरों को भी लेकर उड़ सकता है हार्पी एकल के पंखों के लंबाई 5-8 फिट होती है और इनका वजन 6-7 किलो होता है नमब अगर हमारा हार्ट एक दिन भी काम ना करे तो हमारा जिंदर रहना ना मुमकिन हो जाता है पर इस टेन लार्किंग पांसो पश्पन दिन बिना हार्ट यानि बिना दिल के रहे दरसल वे एक आर्टिफिशल हार्ट को अपने बैग में रखकर घूमते थे जो कि 6 किलो का था और फिर पांसो पश्पन दिन बाद उन्हें एक डोनर मिल गया नमबर 10 एमजन जेंगल में बारिश के पानी को जमीन तक पहुशने में ही 10 मिनट तक का समय लग जाता है दरसल ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वहां के पेड बहुत ही घने और उचे हैं तो फ्रेंड अगर पसंद है तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्स्वाइब कर दीजेगा और बैल आइकन को प्रस करना बिल्कुल भी मत बूलेगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में